नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel bazar ke pandit में। तो दोस्तों, इंडिया का एफडीआई का डेटा आ चुका है। एफडीआई क्या होता है और इसके आने से, इसके बढ़ने से कैपिटल मार्केट पे, stock market पे, इकॉनमी पे, पूरी की पूरी कंट्री पे क्या इम्पैक्ट पड़ता है, सब कुछ जानेंगे इस वीडियो पे। और बहुत इंटरेस्टिंग डेटा आया है, मतलब एक ऐसे पर्टिकुलर ऐसे पॉइंट होते हैं जो अनटच्ड हैं, जो आपको पता होने चाहिए ताकि आप लॉन्ग टर्म के लिए कॉन्फिडेंट हो सकें। तो ये सब कुछ देखिएगा, डिस्कशन करेंगे, लेकिन सबसे पहले आपको देखिएगा ये सारी इंफॉर्मेशन। और अगर आप ऑप्शन बायर हैं तो आप हमारा Telegram channel ज्वाइन कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, तो जाके ज्वाइन करिए और अपनी ट्रेडिंग की जर्नी को और बेटर करिए। अब मैं आपको एक एक करके बताता हूँ कि एफडीआई क्या होता है। एफडीआई होता है वो फंड्स जो आपको फॉरेन से आते हैं, यानी कि ऐसे इन्वेस्टमेंट जो सीधा फॉरेन से आते हैं, इसको कहते हैं फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट। और देखिएगा आप भी पर्टिकुलर देखिएगा कोई लैंड अगर परचेज करते हो तो उसी पर्टिकुलर देखिएगा जगह पे करते हो, उसी पर्टिकुलर एरिया में करते हो जहां पे ज़्यादा तेज़ी से इन्वेस्टर कूद रहे होते हैं, जहां पे ज़्यादा तेज़ी से गवर्नमेंट डेवलपमेंट कर रही होती है, जहां पर आपको ज़्यादा तेज़ी से रिटर्न बनने की उम्मीद होती है। तो जिस तरीके से एक इन्वेस्टर ऐसी जगह पे, ऐसे पर्टिकुलर एरिया में लैंड परचेज या इन्वेस्टमेंट करता है फॉर पर्टिकुलर पर्पस और बिजनेस, तो सेम होता है कि एक फॉरेन इन्वेस्टर ऐसी इकॉनमीज में इन्वेस्ट करते हैं जिनमें आपको ग्रोथ देखने को मिलने वाली है। तो अगर किसी इकॉनमी में एफडीआई का डेटा बढ़ के आ रहा है, बढ़ता चला जा रहा है, तो इसका मतलब वो एक अट्रैक्टिव डेस्टिनेशन बन गई है, यानी कि वो इकॉनमी, वो कंट्री एक अट्रैक्टिव डेस्टिनेशन बन गई है फॉर the investor. तो अगर उस पर्टिकुलर कंट्री में लगातार ग्रोथ होती रहती है तो वहां पे आपको जो इनफ्लो ऑफ फंड्स है, जो पैसा होता है, वो बढ़ता हुआ चला जाता है और दो रुपए की चीज आपको दस रुपए में मिलने लगती है। क्यों? क्योंकि ये ग्रोथ का एक पर्टिकुलर सिनेरियो है कि जहां पे इन्वेस्टर आ जाते हैं वो देश अपने आप डेवलप्ड हो जाता है। तो यहां पे मैं आपको एफडीआई का डेटा दिखाने जा रहा हूं। इस पे राज्यसभा में बहुत बड़ा डिस्कशन हुआ है और बहुत क्लियरिटी के साथ दिख रहा है कि इंडिया में एफडीआई का कॉन्फिडेंस आ रहा है, फॉरेन देखिएगा इंस्टीट्यूशंस का, इन्वेस्टर का बहुत बड़ा कॉन्फिडेंस देखने को मिल रहा है। तो मैं आपको डेटा दिखाऊंगा। सबसे पहले देखिएगा ये डेटा है आपका 2014-15 का, ये जो डेटा है वो 2014-15 है। तो अगर आप 2014-15 से 2018-19 देखेंगे तो कोई बड़ी ग्रोथ नहीं हुई है। आप देखेंगे कोई बड़ी ग्रोथ आपको नहीं देखने को मिलेगी, यानी कि इस पर्टिकुलर सिनेरियो में एक सस्टेनेबल देखिएगा आपको ग्रोथ देखने को मिल रही है, ज़्यादा बड़े प्रोजेक्शन नहीं है, प्रिडिक्शन नहीं है और ज़्यादा बड़ी ग्रोथ एक्चुअल ग्राउंड पे नहीं थी। तो ये भी देखिएगा आपको ये समझने वाली चीज़ है, ये भी इस समय भी बीजेपी की सरकार थी, इस समय बहुत सारी चीज़ों को कंसोलिडेशन वे में देखिएगा सेटल करा गया है। अब आप देखिएगा आफ्टर कोविड, आफ्टर कोविड देखिए जंप आया है, आफ्टर कोविड ये जंप आया है, ये देखिए, यानी कि जो पर्टिकुलर ये पर्टिकुलर ग्रोथ थी वहां पे जो एकदम से आउटपुट आया है, एकदम से जब चीजें दिखना शुरू हुई हैं, एकदम से जब चाइना की इकॉनमी में देखिएगा बहुत बड़ा बैकफुट देखने को मिला है, बहुत बड़ा देखिएगा प्रॉब्लम देखने को मिली है, एकदम से एनर्जी के क्राइसिस यूरोप में आ गए, एकदम से रिसेशन जैसी बातें अमेरिका में हो रही हैं, तो ऐसे में ऐसी जगह पे बेट किया जा रहा है इन्वेस्टर के द्वारा जो फास्टेस्ट ग्रोइंग इकॉनमी है, यानी कि वर्ल्ड की फास्टेस्ट ग्रोइंग इकॉनमी है और आपको पता है वो इंडिया है। और जितने भी पर्टिकुलर वर्ल्ड क्लास इंस्टीट्यूशंस हैं वो केवल एक बात कर रहे हैं, इंडिया की बात कर रहे हैं। तो जंप देखिए आप, जंप देखिए, जस्ट देखिएगा 50% का जंप है, 50% का जंप आपको देखने को मिल रहा है। तो आप देख सकते हैं कि अगर एफडीआई गवर्नमेंट के थ्रू देखेगा या फिर अगर आप देखेंगे गवर्नमेंट के डेवलपमेंट स्कीम्स के द्वारा भारत में आ रहा है, तो इसका मतलब है कैपिटल मार्केट में भी एफआईआईज लौटेंगे। 2022 में ये जो लगातार आपने देखा कि एफआईआईज ने केवल केवल sell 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 sell, केवल एक ही चीज करी है, sell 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 sell. आपने 2022 में क्या देखा है? केवल सेलिंग, केवल सेलिंग, यानी कि एफआईआईज ने जो 2021 में केवल बाइंग केवल बाइंग केवल बाइंग करी थी, वो पूरी तरीके से टोटल सेल में चली गई थी। और इस समय सबसे सॉलिड इकॉनमी कौन सी है? इंडिया की। तो ये आपको बाइंग में कन्वर्ट होते हुए देख, जल्दी देखने को मिलने वाली है, क्योंकि इंडिया में जो एफडीआई का फ्लो बढ़ा है, एफडीआई का इनफ्लो 20 गुना बढ़ गया है, 20 गुना। और ये डेटा आया है promotion of industry international trade DPIIT India's cumulative inflow, inflow stood at US dollar eighty seven eight seven one billion. तो आप समझ सकते हैं ये पूरा ऑथेंटिक डेटा आपके सामने है और पूरी तरीके से हर एक पर्टिकुलर सेक्टर में आपको एफडीआई इन्वेस्ट करते हुए देखने को मिल रहा है, जिसमें कि सबसे बड़ा सेक्टर है वो है डिफेंस। डिफेंस में सबसे ज्यादा बड़ा इन्वेस्टमेंट आ रहा है और डिफेंस की ग्रोथ भी सबसे ज्यादा सस्टेनेबल है, क्योंकि इंडिया को आत्मनिर्भर भारत बनना है। और जो पर्टिकुलर देखिएगा चाइना के पास जिसकी मोनोपोली थी, यानी कि जो सबसे ज्यादा एक्सपोर्ट करता था, तो कंप्यूटर सॉफ्टवेयर हार्डवेयर इंडस्ट्री में भी काफी अच्छा एफडीआई इक्विटी इनफ्लो देखिएगा इंडिया ने इस बार ग्रैब करा है। तो ये अपॉर्चुनिटी को ग्रैब करने वाली जो सिचुएशन है ये बहुत ही एसेंशियल होती है। और आप देख रहे हैं कि अगर इस तरीके से, इस फ्लो से हर अलग-अलग सेक्टर में क्या होता है, एफडीआई का फ्लो बना रहेगा, तो इसका मतलब है कि इंडिया में एफआईआईएस फिर से लौटेंगे 2023 में, और जब वो लौटेंगे तो कैपिटल मार्केट 20,000 के पार भी जाएगा, 20,000 के पार भी जाएगा। और अगर आप देखेंगे India rank 68 in the global competitive index, तो यहां पे भी काफी बड़ा देखिएगा इंपैक्ट पड़ा है। तो 68 रैंक आई है ग्लोबल कॉम्पिटिटिव इंडेक्स में, 48 देखिएगा रैंक आई है मोस्ट इनोवेटिव कंट्री में आई है, जिसके कारण एफडीआई यहाँ पे बढ़ा है। और आगे चल के सबसे बड़ा देखिएगा जो पर्टिकुलर रिचेस्ट पर्सन भी होगा तो हो सकता है वो इंडिया ही का हो। तो ऐसे इनोवेशन, ऐसे ट्रेमेंडस देखिएगा जो पर्टिकुलर चेंज होते हैं वो एफडीआई, अभी तो एफडीआई आया ही नहीं है, जब अच्छी तरीके से फ्लो आएगा तब आपको दिखेगा कि एफआईआई किस तरीके से इंडिया में लौट के आते हैं, और जैसे वो लौट के आएंगे तो आपको एक सिनेरियो कैपिटल मार्केट में चेंज होते हुए देखने को मिलेगा। तो हर डिप का बेनिफिट उठाइए, लॉन्ग टर्म में इसका आपको बहुत बड़ा बेनिफिट देखने को मिल रहा है। लॉन्ग टर्म को आप ये मानिए 1 से 2 साल के बीच में, इवन 2023 का अंत ही बहुत खूबसूरत होने वाला है। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलेगा। Thank you so much.